तो PN junction, diode का जो सबसे पहले forward bicing है, वो किस प्रकार से किया जाता है, connection आपके पास है, जो FB वाला portion है, आप इसको देख रहे हो, यह FB वाला portion आपके पास दिख रहा है, इसका P terminal, यह positive terminal, जो millimeter है, उसके negative terminal के साथ जुड़ा है, जबकि जो forward bicing का negative terminal है, N terminal जो है, N series जो सी रहा है, उसको हमने volt meter के negative terminal से जोड़ रखा है, negative से negative जोड़ दिया, positive से positive जोड़ दिया, तो अपने आप से forward bicing हो गई, और उसके बाद, जबकि emitter और volt meter के दोनो positive terminal एक साथ जोड़ेगा है, क्योंकि volt meter जो होता है, वो हमेशा series में जुड़ा होता है, वो हम जो है, forward bicing की तरफ होना चाहिए, बाकि सब कुछ आपके पास है, एक चीज और जो आपको याद रखनी है, अभी तो जैसे इस वाले portion में आप देखेंगे, अगर नजदीक से देखा जाए, इसको थोड़ा सा zoom करें, तो अगर नजदीक से देखा जाए, तो यह zero से बाहर क है, जो हमें इसके error को करनाADE, और इसके error को खत्म करने के लिए हमारे पास आसान तरые का, वैसे शूट्राइवर यूट करना चाहिए, बट हमारे पास इस वकट मौदक उससे काम करते है, तो इह जो पेच है हमारे पास, इसको अगर हम थोड़ा घुमाहें या आपने अपने से भी आप इसको ट्राइबर आपके पास होगा तो खतम कर से अब आपके पास जीरो एरर नहीं बची अगर आप देखेंगे तो अगर आप उसके बाद की स्ठेज आप ध्यां करिएगा कि फॉर्वर्ड बाइसिंग में हम लोग मिली एंप पर व्रक करते हैं और साती साथ वोल्टेस को काउंट करते हैं लेकिन उसके लिए हमें सबसे पहले लीस्ट काउंट निकालनी होती है और लीस्ट कैसे निकालते हैं इस पर ध् ब्लैंक पोजिशन है तो इसका मतलब इसकी जो एरर हो जाएगी लीस काउंट जिसे हम लोग कहते हैं वो 3 by 10 यानी 0.3 हो जाएगी लीस काउंट इसके लिए जो होगा मिली एमिटर के लिए कितने जाएगी 0.3 और बिल्कुल इसी तरहीके से यहाँ पर काम करें वोल्ट मिटर के लिए देखें यहाँ पर पहला टर्म 0.2 लिखा होगा और इसके अंदर भी इतने 10 खाने तो इसका मतलब अगर इसका लीस काउं 0.02 से और वो रिडिंग के तोर पर लिए ऐसी यहाँ पर जो भी खाना हमारे पास सब्सक्राइब वन खाना आ रहा है तो multiply by 0.3 अगर चार खाने आ रहे है multiply by 0.3 इस तंप को आप लिखते जाएंगे तो आपके पास एक scale पूरी की पूरी कहानी रिडिंग की कहानी बनती चले जाएगी गौर करने वाली बात है कि जब हम इसको घुमाते हैं जब इस FB वाले forward bicing के knob को घुमाना शुरू करेंगे तो शुरूवाती तो पर voltage बढ़ेगा लेकिन जो emitter है उसके scale में किसी प्रकार का कोई deflection नहीं हो और उसके बार deflection की जो condition नमारे पास आएगी वो एक stage के बाद आएगी तो हमें वो range देखनी है कि कहां पर जाकर वो scaling सुरू हुई है कहां पर deflection start हुआ है तो आप ध्यान करें दोनों ही चीजें आपकी properly दिखनी चाहिए जूम करते वे चलेंगे camera को तो सब साफ आपको रेंज निकालता हूँ इसको घुमाना शूरू कर रहा हूं देको voltage बढ़ रहा है ध्यान करें voltage बढ़ रहा है लेकिन ये 0 position पर है आप इसको वीडियो में देखेंगे properly आपको सब कुछ नजर आएगा कि यहां 0 बढ़ रहा है देको बढ़ते जा रहा है voltage बढ़ते जा रहा करीब पहुंचने वारा था तो जब वहां पहुंचा तब यह हिलना स्टार्ट हुआ है अब कहा maximum level तक जा रहा है इसको देखना एक maximum level पर voltage पहुंचने के बाद यह करेंट होगी वह last stage पर पहुंच जाएगी तो यहां ध्यान करना जो आपकी यहां पर milli ampere की आपकी रेंज है और एक stage पर voltage जो होगा वह बढ़ना रुख जाएगा एक position पर और current बहुत तेजी से आगे की तरफ बढ़ेगी आप यहां दोर करें यह देखो अब रेंज को क्लॉस कर गई है 0.6 से दो खाने आगे चले गए तो यानि किस रिडिंग पर मैंने यहां पर आपको बताया थ 2 है और यह 0.6 से 2 खाने आगे चले गए इसका मतलब 0.62 और इसके आसपास पहुंच गया multiply by 0.02 कर देंगे तो उतनी रिडिंग पर यह current क्या हो जाएगी maximum पर तो आपने जब scale बनाना है जब properly process करोगे तो आप एक एक पाइंट पर यह छोटे पाइंट पर कि 2 खाने बढ़ तो एक लेवल के बाद आपकी stage change हो जाएगी और आपका first stage तैयार बन जाएगी तो यहां अब आपने ध्यान रखना है कि जब आप इसका graph बनाएंगे तो आपके पास graph के आगए वैसे तो हम तो total graph बनाते हैं उसका एक साथ तो graph आपके पास क्याएगा सुरुवाती तोर प बढ़ जाएगा और saturate हो जाएगा तो यह इसका पहला graph होगा अगर आप इसको ध्यान से देखें तो यह आपके पास पहला graph आएगा कि voltage की तरफ सुरुवाती तरफ पर voltage बढ़ा रहे थे current नहीं बढ़ गए थी current अपनी जगह पर थी लेकिन एक लेवल के बाद यह current इतनी बढ़ जाएगा linear हो जाएगा और वैसे अगर हम दिखाना चाहे तो वह constant saturated होता तो वहाँ पर हम उसको end आई बासन में इतनी बात क्लियर हो गई ठीक है वहाँ second वाला portion हमारे पास आ गया है जिस पर हमने करना है reverse pricing सेम कंडिशन है सेम तरीका सेम टेक्निक जैसे फॉर्वड बैसिंग को बस स्ट्रक्चर में जो फायर का कनेक्शन है वह बनों दिया पाकि कुछ नहीं दा है इसमें reverse pricing portion पर आप गौर करने जो पॉजिटिव पाल्ट है आपका वो बोल्ट मीटर के नगेटिव रिजन से जो जबकि जो reverse pricing का end terminal है उसको बैटरी के जो हमारे पास जिसे कहना चीए एमीटर के negative portion जो लखा है जबकि एमीटर का positive portion बोल्ट मीटर के positive portion से जो है यह एक complete connection हो गया reverse pricing सबसे पहले तो आपने दियान रखकर चलना है कि जो आपके reading निकालने के लिए जो forward और reverse pricing के portion से knob जो है उ जो सबसे ज़्यादा important है कि जब reverse pricing कर रहे हो तो reverse pricing toggle को reverse pricing portion पर रखना है और यहाँ पर भी जो knob है उसको भी reverse pricing पर रखना है क्योंकि अंदर के connection तभी work करेंगे जब आप इस प्रकार की process करेंगे इसके बाद power को on कर देते हैं यहाँ पर आप साफ देख सकते हैं इसको zoom करके देखिए कि जो micro ampere का सुई है निडल जो है वो भी जीरो के जस्ट उपर है और यहाँ पर भी देख सकते हैं वोल्ट मीटर में भी जो निडल है वो जस्ट जीरो पर इस्थित है अगर coincidentally यह जीरो पर इस्थित नहीं है एक screwdriver या किसी भी चीज से नेल से भी अपने नेल से आप इस वाले portion के page को घुमा कर अपने accordingly निडल को जीरो के उपर रख सकते हैं तो पहला काम जब हम इसको जीरो जीरो पर चेक कर लेते हैं तो हमें मालूम चल जाता है कि किसी भी प्रकार का इसमें जीरो error नहीं है नमबर दूसरा point हमें least count निकालना है दोनों का micro emitter के लिए सबसे पहला काम है तो फिर वही condition जैसा हमने forward pricing में करा था कि आप देख रहे हो कि हमारे पास इसमें यहां ध्यान करना है अब क्योंकि micro emper उपर वाला scale देखा जाएगा तो यहां ध्यान करिए कि 20 लिखा हुआ जीरो के बाद 20 आ रहा है और इसमें खानों की संख्या 10 है आर 2 और इसी प्रकार से यहां पर भी आप लेकर चलें कि 5 हमारे पास है और 10 है तो 5 पाइट 10 कर देंगे तो 1 बाइ 2 यानि 0.2 0.5 पाइट 5 हमारे पास इसका लेस तो इसका 0.5 लिस काउंट आ गया और इसका मैंने बता दिया 2 आपका लेस काउंट आ गया अब उसके बाद processing ब आपने दोनों तरफ के ऊपर के खानों को ही चेक करना नीचे से कुछ नहीं है जो नीचे का scale है उसको चेक नहीं करना ऊपर वाले scale को चेक करना है क्योंकि वहीं micro ampere लिखा हुआ है जब आप initial घुमाते हो तो आप गौर कर रहे हो कि volt meter जो है वो आपका नहीं घुम रहा है पीटर नहीं चलना है जबकि current यहां पर चल रही है आप गौर करिए यह current बढ़ना शुरू कर रही है अब voltage भी यहां से बढ़ना शुरू कर रही है यह थोड़े से में actual में reverse pricing का concept क्या आप इस point को दिमाग पर रकर चलने कि reverse pricing के concept में जब आप उसके पूरे connection को तैयार करते हो तो positive को negative से और negative को positive से जोड़ते हो एर ऐसी दश्या में उसकी depression reason बढ़ते चले जाता है जिसके कारण internal electric field भी बढ़ जाता है अब electric field को अगर बाहर से electric field support करना शुरू कर दे तो ऐसी दश्या में जो electron और holes थे junction की और ना जाकर junction से पीछे की तरफ हटना शुरू करते है प negative वाला positive बैटरी की terminal की तरफ और साथ ही साथ अंदर जो combination बन चुके थे counterparts के वो भी तूटने के लिए तैयार हो जाते हैं और एक ऐसी voltage हमें मिलती है जिस वक्त वो बहुत तेजी से abruptly word का यूच किया गया है तेजी से electron hole तूट जाते है तो जिस voltage पर वो तूटते हैं उसको ह आप इसी बात को feel करेंगे कि शुरूबाती तोर पर current और voltage initially दीरे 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 दोनों बढ़ रही है लेकिन एक reason पर आकर voltage नहीं बढ़ता बलकि current जो है बहुत तेजी से downfall होती है यानि reverse वाले position पर बहुत तेजी से गिर जाती है तो यहाँ पर अगर आप उसको गौर करें अब उसी portion को मैं दिखाना शुरू कर रहा हूँ पूरा ध्यान यहाँ zooming करते हुए चलना दोने scale पर जिससे आपको साब दिखे कि जब आप घुमा रहे हैं इसको देगे current पर बढ़ यह voltage उससे तेजी से बढ़ रही है एक reason पर current की value एक जेगर पर बहुत कम हो जाएगी और यही हमने काम करना है तो अब जब उसके graph को हम लोग देखते हैं तो graph क्या आ जाएगा यहाँ ध्यान करें जो मैंने यह structure बना रखा है यह आपका voltage negative voltage की तरफ चलने है और यहाँ यह current आपकी reverse current है आई आर लिख दिया तो शुरूवाती तोर पर यह धीरे धीरे constantly आगे बढ जाती है जिस point पर जाकर यह गिरती है इसको हम लोग knee voltage कहते हैं इस प्रकार से यह आपके पास IV characteristic curve बन जाता है यही हमने करना है तो यह reverse और forward vicing का graph है इसी से निकाल करके solve हो जाता है